हेलो गाइस, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइस, जब Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो एक जबरदस्त बढ़िया न्यूज़ अनाउंस हुई है। ट्रिपल धमाका यहाँ पर ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज़ मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें सत्रह रुपये बीस पैसे इसका आज का हाई है। लो की बात करें पंद्रह रुपये दस पैसे इसका आज का लो। अगर बावन हाई की बात करें बीस रुपये पाँच पैसे इसका बावन हाई है। लो की बात करें सात रुपये पच्चीस पैसे इसका बावन वीक लो है। तो गाइस, यहाँ पर करीब करीब अपने नए बावन वीक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है। आज की बात करें तो 15% के आसपास इसमें जंप देखने को मिला है। एंड अगर बात करें इसके मैक्सिमम की तो मैक्सिमम जो कि करीब करीब यहाँ पर सवा सौ रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था 2008 में, और अभी एट प्रेजेंट आपको सोलह सत्रह रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है काफ़ी बड़ा वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, करीब करीब चार करोड़ क्वांटिटी के आसपास, जो कि एनएसई पे। बीएसई की बात करें तो यहाँ पर साढ़े बयालीस लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। शॉर्ट एनालिसिस की बात करें पाँच स्ट्रेंथ है, आठ वीकनेस है, पाँच अपॉर्चुनिटीज, जीरो थ्रेट इसमें नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें फेस वैल्यू की तो एक रुपये इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। मार्केट कैप की बात करें तो दो हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो सवा अट्ठारह लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है लास्ट बीस दिन में। एंड आज की बात करें तो ज़बरदस्त बाइंग हुई है जस्ट because of एक बड़ी न्यूज़ अनाउंस हुई है। न्यूज़ क्या है वो भी देखेंगे। एंड अगर बात करें सेंटीमेंट की तो सेंटीमेंट इसका जो अभी एट प्रेजेंट है सिक्सटी सेवन परसेंट बाय का, thirty three percent sell, zero percent hold करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें इसके फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी अच्छी खासी है। इवन क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो दो हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू शो किया है दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। थोड़ा सा डाउनफॉल यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने को मिला है, बट ईयर ऑन ईयर बात करें तो एक अच्छा खासा जंप भी देखने को मिला है। एंड अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो एक अच्छे खा-, खासे प्रॉफिट के साथ पैंसठ करोड़ का प्रॉफिट भी अर्न किया है दिसंबर क्वार्टर में। एंड ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला है, ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो। शेयर होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर प्रोमोटर होल्डिंग है चौंतीस पॉइंट इकहत्तर परसेंट के साथ बनी हुई है लास्ट एक साल से। एंड अगर बात करें प्लेज की, प्लेज काफ़ी ज़्यादा है बानवे पॉइंट चौदह परसेंट के साथ लगातार बना हुआ है। एंड एफ आई आई की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह पॉइंट तिरसठ परसेंट के साथ होल्डिंग बनी हुई है। नो डाउट कि यहाँ पर होल्डिंग इंक्रीज हुई है दिसंबर क्वार्टर में। डी आई आई की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड अगर बात करें यहाँ पर जो कि पब्लिक होल्डिंग की तो यहाँ पर जो कि उछाल देखने को मिला है। नो डाउट एक अच्छा सा नहीं बोल सकते, जितनी पब्लिक होल्डिंग कम होती है चांसेस काफ़ी हाई होते हैं शेयर प्राइस के ऊपर जाने के। अदर्स की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग जो कि बिल्कुल स्टेबल है दो क्वार्टर से पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ। एंड अगर बात करें म्यूचुअल फंड की तो होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है पॉइंट सेवन वन परसेंट के साथ। एफ आई आई की बात करें तो होल्डिंग पॉइंट टू परसेंट के साथ होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है। एंड अगर बात करें इसके डिविडेंड हिस्ट्री की वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर डिविडेंड हिस्ट्री की बात करें तो अगर यहाँ पर जो डिविडेंड हिस्ट्री बिल्कुल ज़ीरो है, अनाउंसमेंट हुई है, एक्सडेट भी आई है, बट डिविडेंड नहीं दिया है। इवन यहाँ पर जो कि इवन 2011, 10, 9, 8, 7 अनाउंसमेंट हुई है, बट यहाँ पर डिविडेंड की डिटेल्स नहीं आई है। हो सकता है यहाँ पर रिजेक्शन मिला हो बोर्ड मीटिंग में। एंड अगर बात करें यहाँ पर बोनस की, तो बोनस हिस्ट्री इवन काफ़ी अच्छी खासी है, दो बार बोनस दे चुकी है कंपनी उन्नीस सौ पचानवे, दस, वन रेशियो वन का। एंड अगर बात करें स्प्लिट की, तो यहाँ पर फेस वैल्यू को स्प्लिट किया जा चुका है दस रुपये से एक रुपये। राइट इश्यू की बात करें तो एक बार राइट इश्यू भी दिया 2018 में। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि राइट इश्यू के अलावा अगर बात करें इसके इवन एजीएम की, तो एजीएम यहाँ पर जो कि एजीएम डिटेल की बात करें तो 23 सितंबर 2021 को इसकी एजीएम थी। एंड अभी बात करें इसकी एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है तो वो भी देख लेते हैं। टोटल नंबर ऑफ शेयर की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर की बात करें तो यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ शेयर है एक करोड़ एक सौ इक्यावन करोड़ तीस लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौवालीस क्वान्टिटी मार्केट में ट्रेड हो रही है, जिसमें से साढ़े बावन करोड़ क्वांटिटी है वो प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है। एंड करीब करीब पौने निन्यानवे करोड़ क्वांटिटी है वो पब्लिक के पास में है, जिसमें F I I, D I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। एंड अगर बात करें इसकी न्यूज़ की, तो गाइज यहाँ पर काफ़ी सारी न्यूज़ मार्केट में फ्लैश हो रही है। सबसे पहले न्यूज़ जो कि आज ही अनाउंस हुई है 17 मार्च, इट मीन्स कि आज ही H C C jumps seven percent after its consortium bags water network order from Rajasthan. So यहाँ पर काफ़ी बड़ा ऑर्डर मिला है एच सी सी को, जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा जंप जो कि 15% के आसपास देखने को मिला है। एंड इस न्यूज़ की बात करें तो हर जगह फ्लैश है। H C C O M I L bag rupees six zero nine crore contract for water supply project in Rajasthan. So यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी न्यूज़ आई है, जिसका इफेक्ट जो कि आज अब जंपिंग में देखने को मिला है। 15% का बेहतरीन जंप यहाँ पर जो कि देखने को मिला है एचसीसी में। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर इसकी और न्यूज़ की बात करें तो एक न्यूज़ ये आई है कि ईजीएम इसकी जो कि 23 मार्च को इसकी ईजीएम शेड्यूल हुई है। देखना बाकी ये है कि ईजीएम में क्या लेटेस्ट निकल के आता है। 28 फरवरी को ये लेटर दिया है जो कि बीएसई और एनएसई को, इसमें क्लियरली जो कि ईजीएम की डेट भी अनाउंस हुई है। अब देखना बाकी है कि कुछ नई चीज़ निकल के सामने आती है या फिर एग्जैक्टली क्या हो रहा है। तो एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि एक न्यूज़ ये है जिसमें जो कि क्लियरली जो रीपेमेंट ऑफ दिस ना प्रिंसिपल एंड जो लोन अमाउंट है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर जो कि बीएसई और एनएसई को दिया था ये लेटर 7 मार्च को, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है। एंड ये सारे even and apart from that even जो इवन uh, अगर बात करें इसके पेमेंट, अगर ये री अगर ये रीपेमेंट कर रहा है या फिर इंटरेस्ट पे कर रहा है या फिर रीस्ट्रक्चरिंग कर रहा है तो इट मीन्स कि यहाँ पर कुछ तो बड़ा धमाका होने वाला है, कुछ तो बड़ी चीज़ें यहाँ पर एचसीसी में हो रही है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो इस जो आज की लेटेस्ट न्यूज़ है उसका लेटर भी ऑलरेडी जो कि बीएसई और एनएसई को जा चुका है। 17 मार्च को ये लेटर दिया है, मीन्स कि आज ही ये लेटर दिया है। HCC OMIL joint venture win rupees जो कि ओ OMIL के साथ जो कि जॉइंट वेंचर ये ऑर्डर रिसीव हुआ है HCC को 609 करोड़ का नोखा वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट, जो कि काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है, काफ़ी बड़ा यहाँ पर जो कि ऑर्डर मिला है HCC को, एंड जिसकी वजह से यहाँ पर एक अच्छा खासा बूम भी देखने को मिला है। तो गाइज एक बेहतरीन यहाँ पर जो कि इवन उछाल देखने को मिल रहा है HCC में। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि काफ़ी ऊपर आ चुका है शेयर प्राइस, इसके लो की बात करें तो सवा सात रुपये से already more than double already jump आ चुका है मार्केट में। एंड एक अच्छी खासी सिचुएशन में अभी हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड की नज़र आ रही है। एंड अगर बात करें इसकी जो कि फाउंडेड की, तो काफ़ी पुरानी कंपनी है, 1926 की ये कंपनी है, जनवरी 27 जनवरी 1926। एंड नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ भी काफ़ी ज़्यादा, it means कि स्टेबल कंपनी है, काफ़ी पुरानी कंपनी है, ट्रस्टेड कंपनी है। एंड अगर बात करें इसमें जो कि रेवेन्यू की, तो एक अच्छा खासा रेवेन्यू भी है, इवन काफ़ी सारी सब्सिडरीज भी हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी सिचुएशन में है। एंड चांसेस यही है कि जो ये अभी एट प्रेजेंट जो कि एक नए इवन बावन वीक हाई को टच करने वाला है। जिस तरीके की जो कंडीशन है, जिस तरीके का की जो न्यूज़ आ रही है, उस न्यूज़ को देखते हुए लगता है कि एक बेहतरीन सिचुएशन में जो कि काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है कंपनी। एक साल में more than double already share price हो चुका है, तो एक बेहतरीन सिचुएशन में है। एंड ऑफ कोर्स गाइस इस लेवल पर थोड़ा सा अगर पंद्रह रुपये के आसपास मिले देन ऑफ कोर्स आप इसमें एंट्री ले सकते हैं और एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं। अभी भी यहाँ पर जो कि एंट्री ले सकते हैं, थोड़ा थोड़ा इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं बल्क में। ऑफ कोर्स गाइस थोड़ा सा बी केयरफुल, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी ऊपर जा चुका है, तो थोड़ा सा यहाँ पर अगर आपका टारगेट सौ शेयर का है देन ऑफ कोर्स गाइस यहाँ पर पचास शेयर आप अभी इसमें जो कि बाइंग कर सकते हैं। बट हंड्रेड शेयर का अभी थोड़ा सा, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट की बात करें तो पीक पर है, तो थोड़ा सा मार्केट की तरफ भी ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि कभी अप कभी डाउन यहाँ पर सिचुएशन ऐसे वाली ही हो रही है। And of course guys, thanks lot for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.